जिस इस्थान पर गव मता को बांधा गया हो और गाय अपने बच्छडे को बच्छिया को जन्म देती हो उस इस्थान पर उसकी मिट्टी उसकी मरदा उस जगहा की रज जब मतान का मुर्त होता है दुकान खोली जाती है दुकान बनाई जाती है दुकान में कोई अगनी का प बच्चे को जनम दिया हो उस इस्थान की मिट्टी उस भूमी पर लेपन कर दी जाए तो जिंदगी में कभी संपदा की कमी नहीं हो सकती है। पर वह भी देशी गाय, देशी बच्चों को जनम दे, अभी देशी नहीं, जर्सी नहीं, हो देशी बच्चडा हो, देशी ही गाये। जनम देती हो, गाये अपने बच्चिया को जनम देती हो, उस जगह की विक्टी बड़ी प्रवल होती है। यहां तक शी महापुराण के कता कती है, इसकंद पुराण कती है, धेनु मानस कती है, गीता प्रिस गोरतपुर का गोंक वर्णन करता है। महाराण, गउमाता के खुर, गउमाता के चरण जहां पर नित्य प्रती पढ़ते हों, नित्य प्रती पढ़ते हों। चरण पढ़ने पर गउमाता के खुर में से गोलोचनी निकलती है, वो गोलोचनी सफेद कलर की होती है, उसको आप एसे पटक देंगे तो बिल्कुल ऐसा लगेगा जिससे लकडी है, पर वही गोलोचनी को आप दूद में डाल देंगे, तो चलना चालू कर देंगे। उसको कहते हैं, गोलोचनी है, गोंक में बढ़ना ने इसका, इसका अनकुराण में इसका बढ़ना ने, जिस जगहा पर गाए बच्छडे को जनम दें, बच्चिया को जनम दें और जनम देतें समय पर गउमाता को जबक कश्ट की अनभूती होती है, जो कश्ट, जैसे एक नारी का कश्ट होता है, वैसे ही गउमाता का कश्ट होता है, और वो कश्ट के समय पर खुर में से गउलोचनी गउमाता के कश्ट को हरने के लिए प्रगट होती है, उस गउलोचनी का जिब्या से गउमाता चाटन करती है, चाटती है, और चाटने के बाद जो बच्छडा जनम देती है और बच्छडे को अपनी जिव्या से एक बार चाट लेती है दुनिया में केवल एक गव माता का बच्छड़ा ही ऐसा है कि वो गव लोचनी की जिव्या से चाटने के बाद बच्छडा तुरंत उठके खड़ा हो जाता है दुनिया में एक शेरनी भी अपने बच्चे को जनम दे एक चीता भी अपने बच्चे को जनम दे भेंस भी अपने बच्चे को जनम दे एक पुता भी अपने बच्चे को जनम दे दुनिया में कोई अपने बच्चे को जनम देगा तो बच्चे को उठने में समलने में समय हो जाता है दुनिया में केवल एक गव माता है गव लोचनी ढूंड़ो हम यह नहीं करते कि तुम गव माता के पाउं में ढूंड़ना प्रारम कर दो आप तो मत ढूंड़ो गव लोचनी जहां गिरी है उस रज का भी बड़ा मात्व अर्ताक गाई ने जहां बच्छडे को ज हमारे जीवन का आनद कन भो करा देती है इसलिए सास्त कहता है कि नई दुकान बन रही हो नया मकान बन रहा हो माराज नई कोई प्रापर्टी आपने खरी दी है और उसमें कोई वेपार चालू करना चाते हो तो पहले गाए जहां पर बच्छडा बच्छिया को जनम दिया ह भले पेले दिया हो पर जमीन तो वही है रेस तो वही है वहां की मिटटी का लेपन करने से वो सुकद वो आननद वो संपधा बढ़ जाती है यहां तक शुमहाकुरान की खथा कती है इसकsam पुरान यहां तक कती है कि मान लो कोई नया मकान आप बना रहे हो और बास्तू व तुमने भले वास्तु के साफ से बनाया तुमने भले वास्तु के साफ से बनाया पर जितने वास्तु वालों को बलाओगे वह कुछ ना कुछ एव उसमें निकाल ही देंगे यह पक्का निकालेंगे, तुम किसी को पत्रिगा दिखाने चले जाओ, किसी को अपना हाथ दिखाने चले जाओ, तुम किसी से नक पूछने चले जाओ, तुम किसी वास्तु सास्त्री के पास चले जाओ, जब तक वो उसमें थोड़ा वो ते एव नहीं निकालें, तो क्या मतलब क्यों थोड़ा बद भयत उत्पन करना पड़ेगा ना पर शिव महापुरान कि कहती है कि शंकर के पास आने के बाद कोई भय की बात होना ही नहीं चाहिए कुछ भी नहीं क्या दुख क्या तकलिप क्या तश्ट अगर शंकर का नुमोदन कर रहे हो शिव का इस्मर्ण कर रहे हो तो फिर सोचना नहीं है जो होगा शंकर करेगा वो होगा अगर किसी व्यक्ति को चर्म रोग हो गया, कुष्ट रोग हो गया, चमडी सफेद पड़ गई, रोग समापत नहीं हो रहा, बढ़ते जा रहा है, अवशदियां आपने बहुत कर ली, तो तीन जगा की मिट्टी आपको फल प्रदान करें, पहला सूरी कुंड की मिट्टी, इ उस सूरी कुंड की मिट्टी को लाकर, जिस व्यक्ति को पुष्ट रोग हो गया हो, शरीर की चमडी सफेद पड़ गई हो, इसकंद पुरण करती है, सूरी कुंड की मिर्दा लगा लेने से पास से साथ दिन में रोग समापत होने लगता है मारण, पर सूरी को सर्वदिक प सर्वदिक प्रियतास, सूरी को क्या, क्योंकि सूरी तपता है, तो उस तपन को मिटाने के लिए सूरी दे होता कि शरीर पर गाय का घरत मला जाता, जैसे शनी को तेल लगाया जाता है, सूरी को घरत मला जाता, इसलिए सूरी कुंड का एक नियम है, कि सूरी कुंड पर से ग लेकर आते हैं शरीर पर लगाने के बाद जब शरीर का चर्म रोक समाप तो हो जाए सफेज चमड़ी अपने बापिस रंग में आ जाए तब आप जितनी कामना करकर आते हैं उतना गी उस सुरी कुंड के पास में डालना पड़ता है एक किलो दो किलो आदा किलो डाइसु गिर इस कंड़ पुराण में तो केवल सुरी कुंड का वर्णन है गरत का वर्णन है पर इस खान आज भी जासी और धतिया के बीच में जो सुरी कुंड विराजमान है आज भी वहाँ पर कुंड के पास में एक गी का कुवाँ है जिसमें गी डाला जाता है पर उस गी का पर गंद नहीं, गरते, तीन जगा की म्रदा, जीव को सुक्त नुभाव कराती, पहला सूरी कुण्द, महाराजे, श्री श्रिवाई नामसमगुहम हम श्री श्रीवाई नामसमगुहम हम श्री शिवान नमस्तु किहम्हारची